एक त्रिभुज है ABC, ठीक है, एक हम लोग त्रिभुज बना लेते हैं। यह हमारा त्रिभुज है ए बी सी। कहता है में P और Q बिंदु भुजा AB और AC पर इस प्रकार है, AB और AC पर इस प्रकार है कि PQ समांतर BC, PQ समांतर BC, ऐसे हम एक भुजा ले लेते हैं, ठीक है, ये P और ये Q, ठीक है, ये P AB पर और Q AC पर। कहते हैं ये PQ और ये BC क्या है, आपस में समांतर है। फिर कहता है AP बराबर तीन, ये AP बराबर ये तीन, PB, PB बराबर ये दो सेंटीमीटर, AQ बराबर है ये छः सेंटीमीटर, ठीक है, और QC बराबर ये है x। तो हमें क्या करना है, x का मान ज्ञात करना है। क्लियर। चलो हमें इतना पता है जब ये BC और ये PQ समांतर है तो हम जानते हैं कि ये जो PQ है ना, इन दोनों ही भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करेगा, ठीक है। इतना हमें मालूम होना चाहिए कि किसी त्रिभुज में जब कोई एक रेखा जो तीसरी रेखा के समांतर हो, मतलब BC और PQ समांतर है, तो ये AB और AC ये रेखा क्या करेगा, समान अनुपात में विभाजित कर देगा। तो होगा क्या, ये हो जाएगा AP बटा ये PB बराबर होगा AQ, AQ बटा QC। क्लियर। AP बटा PB बराबर होगा AQ बटा QC। अब देखो यहाँ हम देखेंगे ध्यान से तो क्या हो जाएगा, AP हम लोग का दिया हुआ है तीन, है ना, उसके बाद PB दिया हुआ है दो, AQ हम लोग का छह दिया हुआ है, नहीं, QC हमें निकालना है x, है ना। चलो आगे बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा, अच्छा देखो इस x को तीन के साथ गुना करेंगे, क्लियर, या ये कहेंगे कि इस x को एक तरफ लेके आ जाएंगे, बिना x वाले को एक तरफ लेके आ जाएंगे, तो क्या होगा, इस x को इधर लेके आ जाएंगे और इस तीन को इधर बैठा देंगे, ठीक है, क्रॉस। उसके बाद इस दो को हम इस पर लेके आ जाएंगे, तो ये x तीन के जगह आ जाएगा, बराबर हो जाएगा, ऊपर में क्या हो, ये दो छः के साथ गुना हो जाएगा, छः गुना दो बटा में ये तीन आ जाएगा, नहीं तो तीन का तीन और तीन दूनी छः, कट गया तो कितना हो गया? दो दूनी चार, यानी x का जो मान आएगा वो चार सेंटीमीटर आएगा। आई बात समझ में? चलो तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर?